आज जो है हमारा मैट्रिसेज का जो है एक्सरसाइज ट्वेल्व है, बोले तो eigenvalues and eigen vector, बोले तो ये आपको चैप्टर का नाम है। ओके, इसका क्वेश्चन जो है हमने काफ़ी हद तक सॉल्व किया था, बोले तो हमने आठ तक इसका क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। यदि आप नहीं देखे तो हमारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उससे भी देख सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं, मुश्किल नहीं है। तो हम क्वेश्चन नंबर नाइन आज सॉल्व करते हैं। नाइन देखिए हमारे पास इस प्रकार है, तो ये आपको नाइन है, ये आपको टेन है, तो नाइन अभी सॉल्व करके दिखाते हैं। देखिए तो ए बराबर हमारे पास इतना है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकाल लिया, तो ए डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाले तो बोले तो ए माइनस लेमडा आई इसका डिटर्मिनेंट ले लिया तो बराबर जीरो करते, ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालते, ठीक है ना। एंड यहाँ पर हम बात करें तो टू माइनस लेमडा, तो आपको इसको निकाले तो हमारा इतना आ चुका है। यहाँ पर हम इसे सॉल्व कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। R three minus R two, यहाँ पर आपको इसमें कर क्या रहे हैं हम देख लीजिए कि आपको ऑपरेशन कर रहे हैं, operation R three minus R two, तो हमारा देखिए आर थ्री तो हमारा ये है, are to ये है, इन दोनों को घटा दिया तो ये जीरो आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना आपको सॉल्व करने के लिए आपको काफ़ी मेहनत कर जाएगा, इसलिए हम जो है इसमें ऑपरेशन लगा दिए। एंड आगे इसमें हम क्या करते हैं कि टू माइनस लेमडा, आपको वन माइनस लेमडा बोले तो क्या कर दिया, आपको डिटर्मिनेंट तोड़ दिए तो हमारा आ चुका है इतना। अब इसको हमने सॉल्व किया तो यहाँ पर सॉल्व करने के बाद हमारा क्लियरली जो आ चुका है लेमडा का power three minus two lambda square minus five lambda plus six बराबर जीरो। आपको जो है ये कैलकुलेशन खुद करना है, तो इसलिए आप इसे ध्यान से देखिएगा ताकि आपको एरर ना हो कहीं पे, ओके ना। तो यहाँ पर लेमडा का मान वन सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन हम इसका दूसरा मेथड भी बताते हैं कैसे इसको हम सॉल्व करें दूसरे तरीके से, क्या है कि ये बहुत कैलकुलेशन है, ओके। ये आपको दूसरा मेथड हम लगा दे तो ये वाला मेथड लगता है, लेमडा का power three minus S one lambda square plus S two lambda minus determinant of A. ये एस वन, एस वन का मतलब होता है A one one, A two two, A three three, sorry A three three, हाँ सॉरी नहीं सही है, ए थ्री थ्री होगा। एंड यहाँ पर देखिए कि हमारा A one one, A two two, A three three, इन सबको जोड़ना है। जोड़ने के बाद आपको कितना है, टू आ गया, ठीक है ना। इसको हम कहते हैं sum of diagonal, sum of diagonal. अब यहाँ पर जो एस टू की बात करें तो ये होता है आपको सम ऑफ माइनर्स, तो सम ऑफ माइनस डायगोनल का माइनर होता है, सॉरी डायगोनल का माइनर होता है। ये टू और ये डिलीट, ये वाला वन लेंगे तो ये और ये ऊपर वाला डिलीट हो जाएगा, ये माइनस लेंगे तो ये और ये delete, two one minus two one, इस तरीके से हमने निकाल दिया। तो इसका जो क्लियरली आ चुका माइनस फाइव एंड डिटर्मिनेंट निकाला तो आपको आ चुका माइनस सिक्स। अब यहाँ पर हमने पुट कर दिया एस वन का मान, एस टू का मान, डिटर्मिनेंट का मान, तो पुट करने के बाद हमारा आ चुका लेमडा का power three minus two lambda square minus five lambda plus six बराबर जीरो, इतना आ चुका है। अभी कुछ देर पहले आपने देखा था कि लेमडा का power three minus two lambda square minus five lambda plus six बराबर जीरो, लेमडा का मान यहाँ पर वन सेटिस्फाई कर रहा है, ओके ना। तो यहाँ पर आप जो है दोनों का इक्वेशन तो आपको सेम आ गया, यहाँ तक तो आपको दिक्कत होना ही नहीं चाहिए। लेमडा का मान यहाँ पर हमने रख कर चेक कर दिया, चेक किया, क्या चेक किया मैं बता दूं आपको। लेमडा का मान हमने जीरो रखा तो सेटिस्फाई नहीं करेगा, वन तो सेटिस्फाई कर गया। आप वन रखिए सेटिस्फाई कर गया तो आगे चेक करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ा, इसलिए हम जो है अदर रूट निकालते हैं। फॉर अदर रूट जब हम यहाँ से निकालते हैं तो आपको क्या करना है, एक मेथड है जिसका नाम साइंटिफिक डिवीजन है, तो हमने उसके द्वारा इसको निकालते हैं। साइंटिफिक डिवीजन का नाम कभी सुने होंगे, जो ये मेथड जो दिख रहा है, ये वन हमने लिख दिया क्योंकि इसका आपको क्या है रूट है, तो ये वन लिख दिया, यहाँ पर ये वन इकाई, ये वन वन ऐसा ही लिख दिया एंड ये वन माइनस इसे मल्टीप्लाई कर दिया तो इन दोनों को जोड़ दिया।
इसको हमने इससे मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखा, इन दोनों को जोड़ा, फिर हम इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो यहाँ लिखा और फिर इन दोनों को जोड़कर यहाँ लिख दिया, फिर इसको हमने इससे मल्टीप्लाई किया तो यहाँ लिखा और इन दोनों को जोड़ के जीरो आ गया। यदि यहाँ पर जीरो आ रहा है तो मतलब यहाँ तक आपको ठीक है। अब यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें मिल जाएगा एंड हमें आ चुका है यहाँ से lambda square minus two lambda square minus five lambda plus six बराबर जो हमारा क्लियरली आ चुका है lambda minus one lambda square minus lambda minus six. ये तो आपको तो समझ में आ गया होगा कहाँ से आपको आ गया, क्योंकि अभी आप जो है आपको निकाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है ना। ये lambda minus one lambda square minus three lambda plus two lambda minus six, ये कैसे हो गया, इसका फैक्टर तोड़ दिया। फैक्टर तोड़ने के बाद हमारा आ चुका है lambda minus one lambda plus two lambda minus three. अब इसको हमने क्या कर दिया, जीरो के बराबर कर दिया। क्यों जीरो के बराबर कर दिए, आपको पता हुआ कि इतना बराबर तो आपको जीरो था पहले ही, आप तो देखे हुए थे। एंड यहाँ पर जो उतना बराबर जीरो तो उसी का मान इतना है ना, इसके बराबर भी जीरो, तो हमारा आ चुका लेमडा का मान वन माइनस टू थ्री। अब यहाँ पर देखिए लेमडा का मान तो इतना आ चुका है, यहाँ पर जब लेमडा का मान वन रखते हैं, ये आइगन वैल्यू है, ये इसको क्या कहते हैं, आइगन वैल्यूज कहते हैं। एंड अब आइगन वेक्टर की बात करते हैं, आइगन वेक्टर की हम बात करते हैं तो देखिए क्या आता है कि हमारा when lambda का मान जब वन रखते हैं, लेमडा का मान वन रखते हैं तो हमारा a minus lambda I into x one होता है। तो यहाँ पर देखिए लेमडा का मान हमने वन रख दिया तो हमारा इतना आ चुका है ए, एंड माइनस लेमडा का मान हमने क्या रख दिया, वन रख दिया तो इतना आ चुका है एक्स वाई जेड। ये जीरो जो होता है ना, ये आपको जीरो मैट्रिक्स है, क्या है, जीरो मैट्रिक्स है, तो हम यहाँ पे जीरो जीरो ट्रिपल जीरो कर दीजिए, कोई दिक्कत है ही नहीं, ये आपको जीरो मैट्रिक्स है। एंड यहाँ पर हमारा आ चुका है, क्या आ चुका है कि आपको इतना आ चुका है घटाने के बाद, तो इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो इतना आ चुका है, इसको जीरो के बराबर कर दिए। तो हमने यहाँ पर लेट जेड बराबर टी, जेड की जगह पर हमने टी मान लिया तो आ चुका है एक्स बराबर माइनस टी। ओके, now जब इक्वेशन वन से आते हैं, अब now equation one से आएगी तो जेड जेड की जगह पर टी रख दिए एंड एक्स की जगह पर माइनस टी रख दिए, तो हमारा यहाँ तीसरा जो आ चुका है वाई बराबर टी आ चुका है। ओके ना, तो जेड की जगह पर टी और एक्स की जगह पर माइनस टी रखने के बाद वाई का मान टी आ चुका है, तो हमारा आ चुका minus t plus t t t. बोले तो यहाँ पर आइगन वेक्टर की बात करें तो हमको minus one plus one one, ये आपको टी कहाँ गायब हो जाता है ये आपको पता होना चाहिए, हमारे द्वारा माना गया हुआ था, इसलिए आपको जो है ये आपको minus one plus one one, okay ना, टी आपको गायब कर देना है यहाँ से। यहाँ पर इक्वेशन टू की बात करें, इक्वेशन टू नहीं, आपको जब लेमडा का मान टू रखते माइनस टू रखते तो, क्योंकि लेमडा का मान हमको तीन को आया था ना, उसमें आपको माइनस टू, तो यहाँ पर हमारा जो आ चुका है a plus two i x two बराबर जीरो, तो ए हमने रख दिया प्लस टू, टू आई तो हम इतना रख दिया, एक्स टू हमारा इतना है, या आपको जीरो मैट्रिक्स है, तो हमारा यहाँ से जो आएगा क्या, आप घटाने के बाद आपका जो आ जाएगा क्या आ जाएगा कि आपको टू जीरो, तो बोले तो टू में से टू गया, मतलब जो भी डायगोनल, डायगोनल में इसका काम हो जाएगा, दोनों का डायगोनल घट के हमारा इतना आ चुका है। यहाँ पर हम इसको सॉल्व किया तो हमारा इस तरीके का आपको इक्वेशन आ चुका है। यहाँ पर वन आई टू को सॉल्व करते तो हमारा एक्स बट्टा माइनस टू माइनस नाइन, ये कैसे आ गया तो ये आपको पता होना चाहिए, ये एक्स वाला टर्म है तो ये तो गायब हो जाएगा, इस जेड के कोफिशिएंट कितना, जेड का कोफिशिएंट वन, वन में माइनस टू से मल्टीप्लाई करिए तो आपको माइनस टू आ गया, ये माइनस फार्मूला का ही होता है। एंड अब देखिए ये तो आपको डिलीट है, मान लीजिए ये गायब है, ये गायब होने के बाद आपका जो यहाँ से जो क्लियरली आ चुका है, तीन से तीन को मल्टीप्लाई करिए, तीन तिहाई नौ, अब और यहाँ पर आपको जो है नौ तो आ गया, लेकिन आपको ये माइनस आपको क्या होता है फॉर्मूला वाला होता है, ओके ना।
माइनस टू वाई और थ्री वाई, बोले तो हम इन दोनों को गायब कर दिया, इन दोनों को गायब कर दिया तो चार इकाई चार, यहाँ सॉरी इसको इसमें उल्टा चलता है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना होगा, तीन इकाई तीन एंड इसको चार इकाई चार, लेकिन बीच में माइनस डालना होगा। एंड इस वाले को लिए तो आपको चार तिहाई चार तिहाई बारह और यहाँ आपको माइनस टू तो प्लस टू, तो आपको यहाँ पर बारह दो चौदह, यहाँ पर आपको आ चुका माइनस ग्यारह माइनस वन चौदह। तो ये आपको टी मान लिए, ठीक है, नहीं भी मानेंगे तो आपको डायरेक्ट आपको आइगन वैल्यू लिख दीजिए, दिक्कत नहीं है। यहाँ हमारा आ चुका है एक्स टू बराबर आपको आ चुका है माइनस ग्यारह माइनस थ्री चौदह। तो आइगन वेक्टर की बात करें तो माइनस ग्यारह माइनस वन प्लस चौदह आ चुका है। जब लिम्डा का मान हम तीन रख कर देखते हैं तो हमारा लिम्डा का मान जब तीन रखिएगा ना तो देखिए किस तरीके से आता है आपको कि यहाँ पर तो तीन रख दिए, लिम्डा की जगह पर तीन रख दिए तो हमारा आ चुका है आपको इतना इतना एंड एक्स वाई जेड। अब यहाँ पर जो हमारा आ चुका है जब तीन को डायगोनल घटा दिए, क्या किया हमने इसमें डायगोनल डायगोनल घटा दिए, डायगोनल हमारा कौन है ये है, इसको घटा दिया, घटाने के बाद हमारा इतना आ चुका है। यहाँ पर आपको इसको मल्टीप्लाई भी कर दिया तो आपको इस तरीके से आ चुका है इक्वेशन। यहाँ पे solving one and two, one और टू को सॉल्व करते हैं, ये आपका वन है ये आपको टू है, इसको हमने सॉल्व कर दिया। तो हमारे इसको सॉल्व कैसे किया देखिए ये, ये वाला डिलीट ओके एंड यहाँ पर हमारा चुका है ये वन कोफिशिएंट की बात कर रहे हैं वन माइनस टू, तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो माइनस टू और ये आपको माइनस टू दो तिया छः माइनस छः बोले तो प्लस छः minus two plus six and y वाला टर्म तो ये डिलीट। अब इसमें उल्टा चलता है, ये वन और तीन, तीन इकाई तीन और ये आपको प्लस वन तो आपको तीन एक चार एंड यहाँ पर जेड वाला टर्म तो ये आपको माइनस दो है और माइनस वन है तो आपको प्लस टू, आपको ये वन गुने माइनस टू तो आपको प्लस टू तो दो दो चार, तो हमारा इस तरीके से आ चुका मतलब टी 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 बोले तो आपको वन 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 आ चुका है। ये आइगन वेक्टर की बात हो रही है ओके ना। तो यह आपको जो था आपको लिम्डा का मान जब हमने तीन रखा तो इस तरीके से आ चुका है ओके ना। तो यह हमारा आपको सॉल्व हो चुका है। यदि आइगन वेक्टर की बात करें तो आ चुका है one one one. Question number ten हमारे पास इस प्रकार है, लेट ए बराबर हमारे पास इतना है, the characteristic equation is, हम इसका जो है कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, ए माइनस लेमडा आई का डिटर्मिनेंट लिखेंगे इक्वल टू जीरो हमने ले लिया। तो इसमें क्या करना है आपको इस तरीके से इसको सॉल्व करना, लेमडा का power three minus S one lambda square plus S two lambda minus determinant of A बराबर जीरो। यहाँ पर देखिए हमारे पास एस वन का मान, एस वन का मान बोले तो क्या होता है कि एस वन जो होता है ना सम ऑफ डायगोनल होता है। तो ये आपको देखिए सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट करिएगा one plus one plus one तो आपका थ्री आ जाएगा। एंड एस टू की बात करें तो एस टू क्या होता है आपको डायगोनल का सम होता है लेकिन उसका हम माइनर लेते हैं। यदि ये वन लेते हैं तो ये delete one two zero one, इसी प्रकार हमने ले लिया तीनों का बोले तो डायगोनल। तो यहाँ पर आपको आ चुका वन टू जीरो वन और ये वन वन टू वन इस प्रकार आ गया। ये वन ले लिए तो ये डिलीट ये delete one two one one, तो इस तरीके से हमारा ये भी आ चुका है। अब वन जीरो माइनस वन आ गया इस प्रकार, ये वन ले लिए ये और ये delete one zero minus one और प्लस वन, ठीक है, ये हम माइनर ले लें। अब माइनर लेने के बाद क्या होता है कि इसको जो आप डिटर्मिनेंट इसका तोड़ेंगे, वन में से आपको जीरो घटा दीजिए, यहाँ पर वन में से दो घटाइए, यहाँ पर वन में से जीरो घटाइए, तो हमारा आ चुका है एक। ये हमारा एस टू आ चुका है। एंड यहाँ पर जो है डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो हमारा आ जाता है यहाँ पर माइनस वन। डिटर्मिनेंट इसका निकालेंगे तो आपको ये वन लेंगे तो ये और आपको ये डिलीट हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने डिटर्मिनेंट भी ले लिए। तो अब यहाँ पर देखिए डिटर्मिनेंट तो आपको आ चुका है माइनस वन। तो अब ये जो मान जो निकला डिटर्मिनेंट और एस टू और एस वन, ये मान हमने इसमें पुट कर दिया। अब इसमें जब पुट करेंगे तो हमारा देखिए इस प्रकार का आ जाता है लेमडा का power three minus three lambda square plus lambda plus one बराबर जीरो। और आप इसको एक और तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, वो भी देख लीजिए। तो आप जो है इतना काम उसमें भी करेंगे। एंड यहाँ पर आपको इसमें क्या करना पड़ेगा कि आपको वन माइनस लेमडा जो है ना, इसको आपको क्या करना है कि डिटर्मिनेंट इसका तोड़ना डायरेक्टली, इसमें डायरेक्टली आप डिटर्मिनेंट तोड़िए। इसके बाद आपको करना क्या है कि ये वन माइनस लेमडा ले लिए तो फिर ये और ये डिलीट, आपको इससे मल्टीप्लाई ये मल्टीप्लाई, तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा लेमडा का power three minus three lambda square plus lambda plus one. दोनों का इक्वेशन आपको सेम आएगा, लेकिन वो प्रोसेस जो है थोड़ा इससे ईजी हो जाता है। आगे हमारे पास आ चुका है लेमडा का power three minus three lambda square plus lambda plus one, ये इक्वेशन आ चुका है। इसमें ऐसा मान रखना है जो आपको सेटिस्फाई कर दे इसको। तो इसको इसको सेटिस्फाई कैसे होगा, तो देखिए हमारे पास पहले तो जीरो रखेंगे तो सेटिस्फाई नहीं करेगा, प्लस वन रख दिए तो क्या हुआ कि ये आपको सेटिस्फाई कर रहा है, बोले तो ये जीरो आ जा रहा है। मतलब ये यहाँ पर जो है लेमडा बराबर जो वन जो है ना, इसका ये रूट है, मतलब lambda minus one is a factor. अब यहाँ पर जो हम क्या करते हैं, अदर रूट निकालते हैं। फॉर अदर रूट निकालने के लिए क्या करना पड़ता है कि हम इस तरीके से सॉल्व करते हैं। इसका नाम जो है आपको साइंथेटिक डिवीजन, क्या नाम है, साइंथेटिक डिवीजन, ठीक है, साइंथेटिक डिवीजन इसका नाम है। तो अब इस इसके द्वारा हम इसे सॉल्व करूँ तो कैसे, वन जो है ना, जो एक रूट निकल चुका वो लिख देंगे। एंड ये आपको जिसका कोफिशिएंट लिखना है, देखिए lambda cube minus three lambda square plus lambda plus one, इसका क्या किया हम कोफिशिएंट लिख दिए one minus three plus one और प्लस वन। एंड इसको जो है ये वन है, आप इसको सिमिलरली लिख दीजिए और इसको जो है इससे मल्टीप्लाई करिए तो आपको प्लस वन आ चुका है। और इसको फिर इससे मल्टी जोड़ने के बाद माइनस थ्री प्लस वन करिएगा तो माइनस टू, और इसको इससे मल्टीप्लाई करिए माइनस टू तो हमारा माइनस वन आ चुका है। इस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करिए तो जीरो आ चुका है। एंड लेमडा का power two minus two lambda minus one, ये क्या होगा मुझे मिला, इसका मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें मिल गया यहाँ से, ठीक है। यहाँ से हमें क्या मिलता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब मिलेगा तो हमारा इस तरीके का आ गया lambda square minus two lambda minus one. And यहाँ पर हमें जो इक्वेशन है लेमडा का power three minus three lambda square plus lambda plus one, तो पहला तो रूट आ चुका है लेमडा माइनस वन, दूसरा आपको आ चुका है lambda square minus two lambda minus one. And यहाँ पर क्या करना, आप देखिए इसको हम अलग से तोड़ देते हैं ताकि आपको समझ में ज़्यादा आए। हमने तोड़ दिया डी बराबर b square minus four A C, जो आप जानते हैं। एंड यहाँ से हमने इसको तोड़ा तो आपको आ चुका आठ, क्योंकि इसका फैक्टर तोड़ना मुश्किल है। अब यहाँ पर डायरेक्ट हमको इस पर ले जाना पड़ेगा। एंड लेमडा बराबर जो हमारा है प्लस टू, बोले तो होता है यहाँ पर आपको minus b plus minus root d बट्टा टू ए होता है ना, तो माइनस बी माइनस बी तो बोले तो कहाँ यहाँ पे माइनस टू है तो आपको प्लस टू हो जाएगा, प्लस माइनस रूट डी बोले तो आठ and two into one, and यहाँ पर आपको आ चुका है टू प्लस माइनस रूट आठ बोले तो टू रूट टू बट्टा टू, तो यहाँ पर टू कॉमन ले लिए तो one plus minus root two by two, यहाँ पर लेमडा बराबर हमारा आ चुका है one plus minus root two, ठीक है। अब यहाँ पर पहला तो आ चुका था, यहाँ पर अब जो है one plus minus root two रख देंगे तो आगे इसमें हम सॉल्व करते हैं। आगे आपके पास आ जाएगा हिंस आइगन वैल्यूज की बात करें तो लेमडा का मान पहले वन तो आ चुका है, लेमडा माइनस वन जो था, एक one plus minus root two था ना, तो एक तो प्लस में आएगा दूसरा आपको माइनस में आएगा। ओके, यहाँ पर जो है हम इक्वेशन बोले तो यहाँ पर देखिए लेमडा का मान वन रख के सॉल्व करते हैं, यदि वन रख के हम सॉल्व करते हैं तो हमारा देखिए तो वन के जगह पर बोले तो लेमडा की जगह पर वन आ चुका है तो ए माइनस आई, ठीक है, एंड तो आपके पास तो यहाँ पर जब वन रख दीजिएगा तो आई तो आ ही जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या करना आपका ये ए है, ये आई है और ये आपको एक्स वाई जेड है जो आपको ये है, ये आपको जो है ये जीरो मैट्रिक्स है, इसीलिए हमने आपको जीरो मैट्रिक्स लिख दिया। एंड यहाँ पर आपको घटा देते हैं, सिंपली घटाएंगे, यहाँ पर डायगोनल ही घटेगा, डायगोनल में ये तीनों आपको वन ही है, यदि डायगोनल वन है तो आपको ये पूरा आपको ये वाला डायगोनल आपको जीरो ही हो जाएगा, दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पर आपको सब सिमिलरली रहेगा और यहाँ पर आपको ये जीरो हो चुका है। अब यहाँ पर क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करके आपको जीरो के बराबर कर दीजिए तो आपको आ चुका minus y plus two z, minus y plus two z, क्योंकि एक्स जीरो से मल्टीप्लाई, ये तो पूरा जीरो यहाँ पर आ चुका है एक्स प्लस टू वाई तो बराबर जीरो। यहाँ से हमने इसको सॉल्व किया तो एक्स बराबर यदि हम टी ले लेते हैं तो आपके पास वाई का मान जो आ जाता है माइनस टी बाई टू आ जाता है। लेकिन जब आप जो इक्वेशन वन से हम आते हैं, ये इक्वेशन टू से था, अब इक्वेशन वन से आते हैं तो टी बाई टू बोले तो वाई की जगह पर हम क्या करते हैं टी बाई टू रख दिए तो माइनस था तो माइनस रखेंगे तो प्लस हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर माइनस वाई है। एंड यहाँ पर आ चुका आपको एल सी एम ले लिए तो टी तो टू टी जेड हो जाएगा ना आपको, ये नहीं ये दो है ना तो ये आपको फोर जेड हो जाएगा, ये आपको टी तो रहेगा ही बट्टा टू, तो टी प्लस फोर जेड बराबर जीरो, तो जेड बराबर हमारा आ चुका माइनस टी बट्टा फोर। ओके, तो इस प्रकार का हो सकता है आपको आंसर ना मिले तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको ये इस तरीके से आपको ये सॉल्व है सही। तो हमारा आइगन वेक्टर आ चुका आपको one minus one by two minus one by four. दूसरा, अब जब लेमडा का मान वन प्लस रूट टू रखते हैं, यदि वन प्लस रूट टू हम रख देते तो हमारे पास आ जाता है इस तरीके से, मतलब डायगोनल देखिए सब चेंज हो जाएगा, वन प्लस रूट टू लेकर चलेंगे हम। अब इसको हम घटा दिए तो वन से वन तो आपको कट जाएगा, लेकिन आपको माइनस रूट टू आ जाएगा, तो हमारा आ चुका है। और यहाँ पर एक्स वाई जेड है, ये आपको जीरो जीरो। अब इसको हमने जीरो के बराबर कर दिया, मतलब इससे मल्टीप्लाई करने के बाद तो हमारा आ चुका बराबर जीरो, तो इक्वेशन वन, और यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई किए तो हमारा माइनस रूट टू वाई बराबर जीरो, तो वाई का मान हमारा जीरो आ चुका है। इक्वेशन थर्ड की बात करें तो x plus two y minus root two z, तो हमारा यहाँ पर आ चुका है जीरो, तो ये आपको इक्वेशन टू है। यहाँ पर हमने क्या कर दिया, जेड बराबर जब टी पुट कर देते हैं और वाई बराबर जीरो, दोनों मतलब जेड का मान वाई का मान निकल चुका, अब एक्स का मान चाहिए, इसीलिए इक्वेशन वन में रख देते हैं, तो हमारा आ चुका है माइनस रूट टू एक्स बराबर माइनस टू टी, तो एक्स बराबर आ चुका है आपको टू टी बट्टा रूट टू, तो टू को तोड़ दिए रूट टू गुने रूट टू बट्टा रूट टू, तो आपको रूट टू टी आ चुका है। तो आइगन वेक्टर की बात करें तो हमारा रूट टू जीरो वन, क्योंकि आपको जो है एक्स का मान रूट टू है, यहाँ पर टी हमारे द्वारा माना गया, इसीलिए टी लेकर नहीं चलेंगे।
ये हमारा जब लेमडा का मान वन माइनस रूट टू रखते हैं, प्लस वाला तो देख लिए एंड आप माइनस वाला रखते हैं, तो हमारा यहाँ पर भी इसी प्रकार आ चुका है। एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको घटाना है। घटाने के बाद आपको ये आपको देखिए वन माइनस वन तो कट जाएगा, लेकिन आपको माइनस आपको यहाँ पर है तो प्लस रूट टू हो जाएगा। तो हमारा इस प्रकार इसको भी सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के बाद वाई बराबर जीरो आ चुका है यहाँ पर भी। एंड यहाँ पर आपको इक्वेशन टू को हम सॉल्व करते हैं, तो चलिए इक्वेशन टू क्या हमारे पास, इसको इससे मल्टीप्लाई यहाँ मल्टीप्लाई करके तो ये हमारा इक्वेशन टू है। लेकिन यहाँ पर जेड को हम क्या मानते हैं, टी मान लेते हैं, क्योंकि हमें जो है एक्स का मान चाहिए और इसे इक्वेशन वन में पुट कर देते तो हमारा यहाँ पर आ चुका है माइनस टू टी बट्टा रूट टू एंड तो हमारा आ चुका है आपको कितना रूट टू, तो हमारा आ चुका है एक्स बराबर minus root two t. Eigen vector की बात करें तो minus root two zero one आ चुका है। ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर टेन था। अब नेक्स्ट वीडियो में इलेवन सॉल्व करेंगे।